प्यारे बच्चों, आज मैं आपके समक्ष क्लास एट सब्जेक्ट संस्कृत का द्वितीय पाठ लेकर उपस्थित हूँ। पाठ का नाम है वसुधैव कुटुंबकम। वसुधा एव कुटुंबकम। वसुधैव कुटुंबकम। यहाँ वृद्धि संधि हुई है, वसुधा प्लस एव वसुधैव कुटुंबकम। एषः काकः अस्ति, यह कौवा है। एषः काकः अस्ति, यह कौवा है। काकः यहाँ पुल्लिंग शब्द है, इसीलिए यहाँ एषः शब्द का प्रयोग किया गया है। यह कौवा है। ऐसा चटका अस्ति, ऐसा का अस्ति, ऐसा चटका अस्ति। यहाँ यदि हम चटका के अंदर अंडरलाइन करके प्रश्न निर्माण करना चाहेंगे तो हम ऐसे बोलेंगे, ऐसा का अस्ति, ऐसा चटका अस्ति। यहाँ चटका के कारण ऐसा शब्द का प्रयोग हुआ है, क्योंकि यहाँ चटका स्त्रीलिंग है, इसलिए यहाँ ऐसा शब्द का प्रयोग किया गया है। यहाँ काकः पुल्लिंग है, इसीलिए एषः पुल्लिंग शब्द का प्रयोग किया गया है काक के लिए। यहाँ भी यदि हम प्रश्न निर्माण करना चाहेंगे काकः को अंडरलाइन करके एषः कः अस्ति, तो एषः काकः अस्ति, यह कौवा है। ऐसा का अस्ति, ऐसा चटका अस्ति। एते द्वे मित्रे स्तः, एते द्वे मित्रे स्तः, ये दोनों मित्र हैं। एकदा इतस्ततः परिभ्रम्य तो एकस्मिन् वृक्षे निर्मितम् एकं सुन्दरं गृहम् अपश्यताम्। एकदा एक बार इधर उधर परिभ्रम्य घूमकर तो दोनों, दोनों अर्थात चटका काकौ, तो एकस्मिन् वृक्षे एक वृक्ष पर निर्मितम गृहम, निर्मितम एकम सुंदरम गृहम अपश्यताम। एक बार चटका और काक इधर उधर घूमकर एक वृक्ष पर निर्मितम बना हुआ एक सुंदर घर को देखा। अपश्यताम, यहाँ अपश्यताम लंग लकार प्रथम पुरुष द्विवचन का है, अपश्यत अपश्यताम।
सुंदरम गृहम दृष्ट्वा तौ अचिंतयताम। सुंदरम गृहम सुंदरम गृहम यहाँ गृहम शब्द विशेषण है, गृहम शब्द यहाँ विशेष्य है और सुंदरम यहाँ विशेषण है, क्योंकि घर का विशेषता यहाँ पर मैं सुंदर, तो सुंदर बता रहा है यहाँ। तो सुंदरम गृहम, सुंदर घर, सुंदर घर दृष्ट्वा देखकर तौ चटका काकौ, सुंदर घर देखकर दृष्ट्वा, दृष्ट्वा में अक्त्वा प्रत्यय है, सुंदर घर को देखकर चटका और काक अचिंतयताम सोचा, चटका और काक ने सोचा, किमर्थम न आवयोः अपि एतादृशं सुंदरं गृहं भवेत्, किमर्थम क्यों न, क्यों नहीं, आवयोः हम दोनों का भी, अपि मीन्स भी, हम दोनों का भी, एतादृशम इस प्रकार का सुंदर घर भवेत होना चाहिए, क्यों नहीं हम दोनों का भी इस प्रकार सुंदर घर होना चाहिए। एतादृशम इस प्रकार का सुंदरम सुंदर घर भवेत, भवेत भवेताम भवेयुः, यहाँ भवेत शब्द विधिलिंग का है, जो रूप बनता है भवेत भवेताम भवेयुः, भूधातु का, भूधातु है विधिलिंग, प्रथम पुरुष एक वचन भवेत। अतः अधुना आवाम अपि एतादृशं सुंदरं गृहं रचयिष्यामः, रचयिष्यावः। अतः तो अधुना अब हम दोनों, अहम आवाम, अस्मत् शब्द का द्विवचन, अधुना आवाम हम दोनों भी, अपि मीन्स भी, एतादृशम इस प्रकार का सुंदरम गृहम सुंदर घर, सुंदर घर रचयिष्यावः बनाएंगे, रचयिष्यामि रचयिष्यावः रचयिष्यामः। तो अब हम दोनों भी इस प्रकार इस ऐसा ऐसा सुंदर घर बनाएंगे। इति चिंतयित्वा स्वनिवासम अगच्छताम, अगच्छत अगच्छताम अगच्छन, लंगलकार प्रथम पुरुष द्विवचन अगच्छताम। इति चिंतयित्वा अक्त्वा प्रत्यय, ऐसा सोचकर, चिंतयित्वा ऐसा सोचकर, स्वनिवासम स्व खुद का निवासम घर अपना घर, अगच्छताम वापस आ गया।
यहाँ आप देख रहे हैं इतस्ततः इधर उधर, परिभ्रम्य मतलब घूमकर, परिभ्रम्य में ल्यप प्रत्यय है। एतादृशम इतना या ऐसा, रचयिष्यावः बनाएँगे, चिंतयित्वा मतलब सोचकर। काकः वृक्षे मृत्तिकया सुंदरम गृहं निर्मितवान। काकः कौवा वृक्ष पर मृत्तिकया लतया, लतया जैसे बनता है, लतया, लता लते लता, लताम लते लता, लतया बनता है, तृतीया एक वचन। इसी प्रकार मृत्तिका शब्द है जिसका बनता है मृत्तिकया, तृतीया एक वचन में। तो इसका अर्थ हो जाएगा काकः वृक्षे, वृक्षे में सप्तमी व्यक्ति एक वचन, तो काकः कौवा वृक्ष पर मृत्तिकया, मृत्तिका के द्वारा सुंदरम गृहम निर्मितवान, एक सुंदर घर को निर्मितवान, घर बनाया। चटका तृणै स्वगृहं निर्मितवती। चटका चिड़िया तृणै तृण के द्वारा, तृणै अर्थात खर, घास, घास पात वगैरह, इससे तृणों के द्वारा, पत्तों के द्वारा, काश के द्वारा इत्यादि स्वगृहम निर्मितवती, मतलब चटका तृण के तृणों के द्वारा स्वगृहम निर्मितवती। तृणय शब्द कहाँ का है? तो तृणय शब्द यहाँ तृतीया बहुवचन में बनता है, तृणय। अब चलेंगे, कहता है कि एकदा भीषणे ग्रीष्म काले सर्वत्र शुष्कम अभवत। एक बार भीषण ग्रीष्म काल में सर्वत्र सभी जगह शुष्कम अभवत, सूखा पड़ गया। अभवत अभवताम अभवन, लंगलकार प्रथम पुरुष एक वचन अभवत, भू धातु का रूप बनता है लंगलकार प्रथम पुरुष एक वचन में अभवत। तो एक बार, एकदा एक बार भीषण मतलब बहुत जोर की गर्मी, भीषण ग्रीष्म काले ग्रीष्म काल में सर्वत्र सभी जगह शुष्कम अभवत, शुष्क हो गया, सूखा पड़ गया। सर्वे दुखिनः आसन, सभी दुख दुखी हो गए। आसीत आस्ताम आसन, सर्वे दुखिनः आसन, सभी दुखी हो गए। चटकाया चटकाया गृहम अपि नष्टम अभवत, चटका का घर भी नष्ट हो गया। चटका का घर भी नष्ट हो गया।
सा खिन्ना आसीत, वह दुखी थी। चटका खिन्ना आसीत। यहाँ आपको यहाँ देखना होगा कि आसीत, यहाँ ऐसा प्रश्न कभी कभी ऐसा बनता है कि आसीत इति क्रियापदस्य कर्तृपदम किम? सा सा यहाँ पर में आसीत शब्द को संबोधित करता है। तो शा आसीत, सा खिन्ना आसीत, वह दुखी थी। ऐसा भी प्रश्न कभी कभी आता है कि सा सा इति कर्तृपद कस्य कृते अस्ति? सा यह कर्तृपद किसके लिए प्रयुक्त है? तो सा शब्द चटका का संबोधन करता है। सा शब्द चटका के लिए प्रयुक्त किया गया है। तो सा खिन्ना आसीत, वह खिन्न थी। सा चिंतय चिंतयति किम करोमि? वह चिंतयति, सा चिंतयति किम करोमि? वह सोच, सोचती सोचती, सोची कि क्या करूँ? परंतु काकस्य गृहं न नष्टम, लेकिन कौवा का घर नष्ट नहीं हुआ। तत्तु मृत्तिकायाः आसीत्, वह तो तत् वह तु तो मृत्तिकायाः आसीत्, वह तो मृत्तिका मृत्तिका का था, इसीलिए काक का घर नहीं नष्ट हुआ। यहाँ तत्शब्द गृहम शब्द को कह रहा है, गृहम शब्द। चटका चिंतयित्वा काकस्य गृहं गच्छति। चटका चिंतयित्वा अक्त्वा प्रत्यय चिंतयित्वा चटका चिंतयित्वा सोचकर काकस्य गृहं गच्छति, काक काक के पास, काक के घर जाती है, कौवा कौवा के पास जाती है, कौवा के घर जाती है। चटका काकम कथयति, चटका काक को कहती है, भ्रातः, हे भ्रातः, अस्मिन् भीषणे ग्रीष्मकाले मम गृहं नष्टम अभवत्। इस भीषण ग्रीष्म काल में मेरा घर नष्ट हो गया। सर्वत्र उष्णः अस्ति, सभी जगह उष्ण है, सभी जगह उष्ण है, गर्मी है। मह्यम स्वगृहे शरणम यच्छ, मुझे स्वगृहे अपने घर में शरण दो।
काकः अभिमानी आसीत्। काकः अभिमानी आसीत्। कौवा अभिमानी था। सः अकथयत, वह कहा, गच्छ गच्छ, जाओ जाओ, अत्र स्थानं न अस्ति, यहाँ स्थान नहीं है। कुत्रचित अन्यत्र गच्छ, कहीं अन्यत्र दूसरे जगह जाओ। गच्छ लोट लकार मध्यम पुरुष एक वचन। तब गृहम नष्टम, तुम्हारा घर नष्ट है, नष्ट हो गया है। अहम किम करवाणि, मैं क्या करूं। तत् श्रुत्वा खिन्ना चटका गच्छति, इस प्रकार से सुनकर दुखित चटका गच्छति चली जाती है। गच्छति काले ग्रीष्मकालः समाप्तः, कुछ समय बीतने पर ग्रीष्मकाल समाप्त हो जाता है। वर्षा ऋतुः च आगच्छत्, वर्षा ऋतु वापस होता है। सर्वत्र हरि हरितिमा आसीत्, सभी जगह हरितिमा हरितिमा थी। चटका नवीनम गृहम अरचयत, चटका नवीन घर को बनाया। चटका ने चटका ने नवीन घर को रचा। तदैव तदा प्लस एव तदैव वृद्धि संधि, आ और ए मिलके ए हो गया है, तदैव वृद्धि संधि। तदैव सहसा अतिवृष्टिः अभवत्, उसी समय अचानक, सहसा अचानक, अतिवृष्टि बहुत जोर की बारिश अभवत, बारिश हुई। काकस्य गृहं नष्टम अभवत्, काक का घर नष्ट हो गया। खिन्नः काकः शरणार्थं चटकाया समीपम अगच्छत्, दुखित काक कौवा शरण लेने के लिए चटका के समीप आता है, आया। चटका तस्य शरणं सहर्षं स्वागतं करोति। चटका चिड़िया तस्य काकस्य, तस्य अर्थात काकस्य, चटका काकस्य सहर्षं स्वागतं करोति। चटका काक का सहर्ष स्वागत कर, करती है। सर्वं च अवगम्य कथयति, सर्वं च और सब कुछ जानकर, अवगम्य जानकर, कथयति कहती है, भ्रातः हे भ्रातः, चिंता मा कुरु, चिंता मत करो, अहम सर्वम अवगच्छामि, मैं सब जानता हूँ, मैं सब जानती हूँ। अहम तव प्रतीक्षायाम आसम, मैं तुम्हारा प्रतीक्षा में ही थी। अंतः आगच्छतु, अंदर आओ। काकः काकः लज्जितः काकः लज्जितः भवति। चटका पुनः कथयति भ्रातः, चटका फिर कहता है भ्रातः हे भ्रातः चिंतां त्यजतु, चिंता छोड़ो, आनंदेन भोजनं करोतु, आनंद पूर्वक भोजन करो। वर्षा पर्यंतम आवाम मिलित्वात्र स्थास्यावः, वर्षा पर्यंत जब तक बारिश होगी तब तक हम दोनों यहाँ मिलकर बसेंगे रहेंगे। स्वागतम तव, तुम्हारा स्वागत है। भोजनम करोतु, भोजन करो। लज्जितः काकः भोजनम करोति, लज्जित काक कौवा भोजन करता है। सह चिंतयति, वह सोचता है, अहम तो स्वार्थी अस्मि, मैं तो स्वार्थी हूँ, परम ऐसा उदार हृदय हृदया अस्ति, लेकिन यह उदार हृदय वाला है। वर्षा कालात अनंतरम काकः, वर्षा काल के बाद कौवा, काकः पुनः नवीन गृह गृहस्य निर्माणं करोति। वर्षा काल के बाद कौवा पुनः एक बार फिर से न्यू घर का, नवीन घर का निर्माण करता है। चटका अपि साहाय्यं करोति, चटका भी सहाय सहायता करती है। उभौ मिलित्वा सुखेन वसतः, दोनों मिलकर सुखपूर्वक बसता है, रहता है। सत्यम एव कथितम, सत्य ही कहा गया है। उदार चरितानाम तो वसुधैव कुटुंबकम, उदार चरित्र वाले व्यक्ति के लिए तो वसुधा ही कुटुंब है, पूरे संसार, पूरी पूरी पृथ्वी कुटुंब के समान है। शब्दार्थ अवगम्य जानकर, अंतः अंत, अनंतरम पश्चात, साहाय्यम सहायता, उभौ दोनों मिलित्वा मिलकर, वसुधैव पृथ्वी ही कुटुंबकम मतलब परिवार है, परिवार। धन्यवादः, पुनः मिला।